नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। इस वक्त मेरे साथ मेरे सहयोगी मृत्युंजय मौजूद है। मृत्युंजय, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मृत्युंजय, इस बात को लेकर बातचीत कर रहे हैं कि पहले अपर्णा यादव यानी यादवों परिवार पे बातचीत होती है, कभी गांधी परिवार पे, कभी राजनाथ सिंह के परिवार पे, तमाम जगह जो है बातचीत होती है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि अपर्णा यादव ने क्या akhilesh yadav का खेल बिगाड़ दिया? मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि एक परिवार को छोड़ उनकी बहू है और वो अ-, अखिलेश, इसके माफ़ कीजिए, योगी के साथ चले आते हैं, तो अब सवाल खड़े ये हो रहे हैं कि क्या यादवों, यादव का जो वोट बैंक है उसको बांटा किसने है? क्या अपर्णा यादव से वाकई में योगी जी को फायदा हुआ कि बीजेपी को हुआ? हुआ तो कितना हुआ है? सबसे पहले आपकी राय।
मुझे नहीं लगता देखिए कि बीजेपी को अपर्णा यादव के आने से कोई फ़ायदा हुआ है। मुझे लगता है कि हो सकता है अगर अपर्णा यादव को कहीं से टिकट दिया जाता तो बीजेपी को नुकसान हो सकता था, क्योंकि इसकी वजह है कि अगर आप वोट शेयर या वोट बैंक उठा के देखें या सीट शेयर उठा के देखें तो पिछली बार के मुकाबले 2017 के मुकाबले तो वोट बैंक बढ़ा है बीजे, समाजवादी पार्टी का। इस बार 32% अकेले समाजवादी पार्टी को वोट मिला है।
ये बड़ी बात आप कह रहे हैं, मतलब अपर्णा यादव का कोई भी फायदा नहीं हुआ बीजेपी को,
नहीं, मुझे नहीं ऐसा लगता कि देखिए अपर्णा यादव, देखिए सियासी तौर पर अगर देखा जाए तो ज़बानबाजी और ये सब जो तीखे बयानबाजी ये तो होती रहती है, ये तो हर पार्टी वहाँ ये नॉर्मल चीज़ें हैं।
ये मतलब नॉर्मल चीज़ है ये।
लेकिन अगर आप देखें, अगर आंकड़ों की बात किया तो आंकड़ों में तो बड़ा उलटफेर है। आंक मतलब ऐसा कहा जा रहा था कि अपर्णा यादव के पार्टी में जाने से बड़ा फायदा होगा बीजेपी को, लेकिन आपको आप नतीजे उठा के देखिए, बीजेपी को तो पिछली बार से सीटों का नुकसान हुआ है, बल्कि वो सीट शेयर और वो वोट शेयर जो था वो समाजवादी पार्टी की तरफ शिफ्ट हो गया। समाजवादी पार्टी
तो एन मौके पे मृत्युंजय, मेरा सवाल ये है कि एन मौके पे जो है आखिरी ओवर में आप चले आते हैं इसके बीजेपी के साथ में दामन थाम लेते हैं, उसके बाद बहुत हल्का मस्ता कि अब जो है akhilesh yadav को नुकसान होगा, लेकिन आप कह रहे हैं कि उसका कोई फर्क ही नहीं पड़ा।
देखिए फर्क, देखिए अगर बीजेपी देखिए मौका परस्त पार्टी है, मैं आपको सच बता रहा हूँ, अगर उन्हें फर्क पड़ता दिखता होता तो वो ज़रूर किसी ना किसी विधानसभा सीट से अपर्णा यादव को टिकट दे देते। क्या उन्होंने टिकट दिया? उन्होंने टिकट नहीं दिया। उन्होंने रीता बहुगुणा जोशी के बेटे मयंक जोशी तक को टिकट नहीं दिया, और वो ये दोनों एक ही सीट लखनऊ के, लखनऊ की कैंट विधानसभा सीट से दावेदारी पेश कर रहे थे, क्योंकि वहां बीजेपी को जीतना आसान था, लेकिन बीजेपी को खतरा था, तब भी बीजेपी ने उन्हें वहां से टिकट नहीं दिया। और अगर टिकट दिया होता तो शायद तस्वीर कुछ और होती।
हम्म,
अगर मान लीजिए अपर्णा यादव को टिकट दिया होता और अपर्णा यादव चुनाव हार जाती, भाई अब डिप, डिप, डिप्टी सीएम अगर अपनी सीट हार सकता है, आप किस खेत की मूली हो?
तब सवाल खड़े हो रहे
और अगर वो सवा पास
हम्म, मत-, मतलब ये जो सोशल मीडिया या फिर मीडिया चैनल पे मचा हुआ है तहलका, ये सिर्फ एक तरह से दिखावा है, बाकी ग्राउंड पे फर्क नहीं पड़ा, ये कहना चाह रहे हैं।
नहीं नहीं, मुझे ग्राउंड पर कोई फर्क नजर नहीं आया, क्योंकि नती, मैं नतीजों के ऊपर बात कर रहा हूँ। मैं देख रहा हूँ कि आप खुद देखिए कि 125 130 सीटें इस बार समाजवादी पार्टी निकाल लाती है, और 32% जिस पार्टी के पास वोट शेयर है इस बार, और वो सीधी टक्कर दे रही है एक सत्ता दल को। तो आपको क्या लगता है पिछली बार जो उनका वोट शेयर था वो और भी ज़्यादा कम था, पिछली बार सिर्फ अट्ठाईस परसेंट था, इस बार बत्तीस परसेंट है। तो जिस पार्टी का वोट शेयर बढ़ा है उसे मैं कैसे कह सकता हूँ कि वो किसी नेता के छोड़ के जाने से उसको नुकसान हुआ है? मुझे तो लगा पिछली बार के ज़्यादा मुकाबले ज़्यादा फायदा हुआ है। और हो सकता है कि अगर विपक्ष एक साथ खड़ा होता तो इस बार समाजवादी पार्टी का जो गठबंधन है उसकी सरकार बनी होती,
बेहतर होती। ये एक बड़ी बात कर रहे हैं। लेकिन मृत्युंजय, सवाल ये है जो मैं आपसे लेना चाहूंगा कि लोग ये कह रहे हैं कि अपर्णा यादव जो बयान दे रही हैं वो कह रही हैं कि मैं यादव परिवार की बहू थी, हूं और रहूंगी जिंदगी भर। तो क्या एक परिवार से छूटना, क्या परिवार में कहते हैं ना जले पे नमक छिड़ना, फिर मीडिया ने उनसे सवाल भी पूछा कि मैम akhilesh yadav की हार पे आपकी क्या राय है, उन्होंने कहा कि मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूंगी, ये उन्हीं से सवाल पूछ ली।
जी।
क्या अंदर इन इंटरनली कोई नाराजगी है अभी भी? इस हार का जो है कुछ असर तो होगा, जख्म जो है वो तो अभी तक।
देखिए akhilesh yadav हारे कहाँ हैं, मुझे समझ में नहीं आता। देखिए akhilesh yadav की अगर बात की जाए तो akhilesh yadav करहल से तो सत, देखिए सत्ता वो हारे नहीं है, वो विपक्ष में है, हमें समझना ये जरूरी है।
सत्ता की बात कर रहा हूं।
हारे वो पिछली बार जब उन्हें उनकी पार्टी को उनके गठबंधन को सीटें भी नहीं मिली थी, लेकिन इस बार वो विपक्ष में सबसे मजबूत दल की स्थिति पर निकल कर आए हैं और हारे नहीं है, वो सबसे मजबूत विपक्षी दल हैं।
हम्म,
और इसी के साथ साथ वो करहल से अपनी सीट तो जीते ही हैं। अब देखिए वो सांसद भी हैं तो करहल से उन्हें इस्तीफा देना ही देना पड़ेगा, लेकिन वो अपनी सीट जीते हैं, ये बड़ी बात है। akhilesh yadav नहीं हारे, उनकी पार्टी चुनाव में पिछड़ी है। देख हारना कांग्रेस को कहते हैं, बीएसपी को कह सकते हैं आपके बीएसपी हारी है क्योंकि इनका तो सुपड़ा साफ हो गया, लेकिन समाजवादी पार्टी दू, दूसरे नंबर की पार्टी है जिसको सबसे ज्यादा सीटें मिली हैं।
हम्म। तो अपर्णा ने क्या किया, अपने पैर में कुल्हाड़ी मारा या फिर वाकई में वो यादव परिवार के लिए एक मुसीबत बन गई बीजेपी में आके?
देखिए बीजेपी में आके aparna yadav कहीं ना कहीं अपनी उन्हें ऐसी इच्छा थी कि उन्हें कोई हो सकता है बड़ा पद मिले। देखिए अभी हम कुछ कह नहीं सकते कि aparna yadav को कोई बड़ा पद मिल भी सकता है, क्योंकि अभी तक हमें ये नहीं पता कि मंत्रिमंडल में कौन-कौन बड़े नाम शामिल होने वाले हैं।
होने वाले हैं बिल्कुल,
और बीस से इक्कीस मार्च को ये तस्वीर भी बिल्कुल साफ हो जाएगी। ऐसा सूत्र बताते हैं कि बीस से इक्कीस मार्च तक लगभग इक्यावन या एक, जी जी बिल्कुल
दिल्ली में मीटिंग भी चला। लेकिन मृत्युंजय, एक सवाल है जो आखिरी सवाल ही है, बहुत बड़ा सवाल है। आप मेनका गांधी को जानते हैं, वरुण गांधी पे आपने बहुत सारी स्टोरी की हैं, वो बीजेपी के सांसद हैं लेकिन अपनी ही सरकार पर सवाल खड़े करते हैं।
जी।
तो गांधी परिवार को एक यहाँ से जो है मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है कि अपने परिवार से लोग दूर हैं और दूसरे के लिए काम कर रहे हैं। क्या aparna yadav उस रोल को अदा कर पाएंगे या उस फॉर्म में फिट हो पाएंगे, या फिर गा-, गांधी परिवार से मेनका गांधी, वरुण गांधी से वो कोसों दूर है?
देखिए अभी तो काफ़ी दूर, काफ़ी दूरियां बनी हुई हैं गांधी परिवार में लोगों के बीच में, लेकिन हमने देखा कि किस तरह से आ, स्टार प्रचारकों की लिस्ट में वरुण गांधी का नाम नहीं था इस बार बीजेपी की।
बिल्कुल,
और इसी के साथ पीलीभीत से, पीलीभीत में जब चुनावी रैलियां होती हैं तब भी उनको बुलाया नहीं जाता, जहां पर पीलीभीत उनका गढ़ माना जाता है उत्तर प्रदेश में। तो ये सारी चीज़ें दिखाते हैं कि इस बार बीजेपी के अंदर भी वरुण गांधी और मेनका गांधी को लेकर के खटपट मची हुई है। और ये जी
इसीलिए तो मैं पूछ रहा हूं ना मृत्युंजय कि देखिए वो गांधी परिवार से आते हैं और वो बीजेपी के लिए के सांसद हैं और अपनी ही सरकार पर सवाल खड़े करते हैं, लेकिन aparna yadav यादव परिवार से आती हैं, बीजेपी का समर्थन करती हैं, उनके लिए रैलियां करती हैं, तो अपने पार्टी के लिए अपने परिवार के लिए कितनी बड़ी मुसीबत रही साबित हुई, आप कह रहे हैं साबित भी नहीं हुई।
देखिए, मैं सिर्फ आंकड़ों की बात करूं, देखिए सियासत है वो तो सियासत अपने चरम पर रही है उत्तर प्रदेश में, इस बात इस बारे में तो कोई दोहराए वाली बात नहीं है। अगर मैं बात करूं तो हमने देखा कि स्वामी प्रसाद मौर्य पहले भाजपा छोड़कर और समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं, उनकी बेटी सांसद है बीजेपी के टिकट पर, और फिर वो कहती है कि मुझे तो पीएम मोदी ने गोद ले रखा है। तो ये चीज़ें तो लगातार सियासत में उठती रही हैं और ये लगातार होती रहेंगी। लेकिन अगर बात की जाए कि कौन किसके लिए मुसीबत है, तो मुझे नहीं लगता कि अपर्णा यादव अब फिलहाल अभी तक के लिए समाजवादी पार्टी के लिए मुसीबत बनकर आई है। ये बात और है कि समाजवादी पार्टी के ऊपर परिवारवाद के आरोप लगते हैं और ये आरोप भी लग रहे हैं कि अपने परिवार को संभाल नहीं सके, लेकिन अगर आंकड़ों आंकड़े तो कुछ और ही कहानी बयां करते हैं आसिफ।
ठीक है, एक सवाल ये भी है मृत्युंजय, क्योंकि आप तो खैर अपर्णा यादव को बात खूबी बारीकी से समझा दिया, बीजेपी के लिए कितने बड़े बढ़कर काम किया, बीजेपी के लिए कितना फायदा हुआ। akhilesh yadav के लिए जो चुनौतियां लोग बता रहे हैं कि मुसीबत बन गए, परिवार में फूट हो गया, बट ऐसा कुछ नहीं, मृत्युंजय ने साफ शब्दों में बता दिया। आप बार बार जो ये कह रहे हैं मृत्युंजय, मेरा उसी से सवाल है कि बीजेपी भले ही जीत अच्छी की, लेकिन उससे ज़्यादा परफॉर्मेंस शानदार किया है akhilesh yadav ने। मुझे ये बताइए कि समाजवादी पार्टी की जो हार हुई है, उनके गठबंधन की जो हार हुई है, या आंकड़ों में आंकड़ों में तो खैर अच्छा वही हुआ है, ये बताइए चूक कहाँ हो गई जिसकी वजह से सत्ता तक नहीं पहुंचोगी, सत्ता की दहलीज तक नहीं पहुंच पाए?
जी। देखिए, सबसे पहली बात, आप पाँच साल से सत्ता से बाहर हैं और सत्ता से बाहर होने के बाद आपके पास कोई ऐसा बड़ा मुद्दा नहीं था सिर्फ किसान किसानों के मुद्दों को लेकर जिसके अलावा आप सरकार पर हमलावर हो सके।
हाँ।
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको दो तीन चीज़ें गिनवा देता हूँ आसिफ। एक तो समाजवादी पार्टी की जो छवि है वो कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर कास्ट से जुड़ी हुई है, उनकी छवि जुड़ी हुई यादव वोट बैंक से।
हम्म यादव वोट।
उनका हमेशा उनके ऊपर यही सवाल उठते रहे कि वो यादवों और मुसलमानों को सबसे ज़्यादा फेवर करते हैं। इस और ये और आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो सबसे ज़्यादा संख्या वो हिंदुओं की है, तो बहुत हद तक यादवों के साथ और जो मुसलमानों के साथ जो उनका वोट शेयर आता है, हमने आंकड़ों में भी देखा है कि समाज के समाजवादी पार्टी के पास जो वोट शेयर होता है उसमें से 65% वोट शेयर मुसलमानों और यादवों का आता है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा उलटफेर है।
हम्म
इसी के साथ साथ उनकी जो छवि एक तो है ही वैसी, उसके अलावा हमने ये देखा है कि उनके टाइम पर लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बहुजन समाजवादी पार्टी के लॉ एंड लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बहुत खराब थी। बीएसपी को फिर भी बेहतर रिस्पॉन्स मिला लॉ एंड ऑर्डर के मामले में, ना कि समाजवादी पार्टी को। उसके
लेकिन उसको तो एक सीट आई 2017 बाईस में,
देखिए, वो बात और है कि उनको एक सीट आई, लेकिन आप, मैंने जैसे भी कहा मैं आंकड़ों पे बात करता हूँ और आंकड़े यही बताते हैं कि बीएसपी का लॉ एंड ऑर्डर योगी सरकार के लॉ एंड ऑर्डर से भी ज़्यादा बेहतर था। ये मैं नहीं कहता, ये एनसीआरबी के आंकड़े कहते हैं आसिफ। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए कि देखिए, उन्होंने सिर्फ किसानों को ही टारगेट करने की कोशिश की। किसान, देखिए उत्तर प्रदेश में किसानों की भी एक लिमिटेड ही पॉपुलेशन बसती है आसिफ, बाकी लोग और बहुत सारे काम करते हैं उन्होंने। और किसानों का ज़्यादातर वोट बैंक भले ही उन्हें मिला, यादवों का वोट बैंक मिला, मुसलमानों ने उनको वोट किया, लेकिन आप आप बाकी जगह भी वो, जी हाँ, बाकी जगह भी जितनी भी समुदाय थे उनको कहीं ना कहीं देखिए, गुर्जरों ने इस बार वोट नहीं किया, जाटों ने इस बार आरएलडी को वोट नहीं किया।
बाकी जगह सही साबित नहीं हुआ,
मैं बता दूं, जहां हापुड़ से जहां चौधरी चरण सिंह जैसे बड़े नेता प्रधानमंत्री रहे, हापुड़ की तीनों सीटों पर या तीन बीजेपी का कब्जा हुआ।
बीजेपी का कब्जा हुआ।
और वहां पर आ, मुझे याद है कि जयंत चौधरी ने रैलियां भी बहुत दमदार तरीके से की, बहुत भीड़ आई थी, लेकिन उसका भी उन्हें फायदा नहीं मिला। तो आप समझ सकते हैं कि इस तर, इस तरीके की जो चीज़ें सियासत में चल रही हैं, उसका फ़ायदा कहीं ना कहीं नहीं मिल पाया।
बिल्कुल
अगर उन चीज़ों का फ़ायदा अगर इन्हें मिला होता समाजवादी पार्टी को, तो शायद समाजवादी पार्टी सरकार भी बना सकती थी।
बिल्कुल, यानी अखिलेश ने सिर्फ यादवों, मुसलमानों और बाकी जो कास्ट है उस पर पकड़ नहीं बना पाई। बाखूबी मृत्युंजय ने बताया, चाहे वो ब्राह्मण हो। मुद्दों की जहां तक बात है तो किसान जो एक किसानों के मुद्दे को लेकर जो है वो वोट बैंक करने के साधने की कोशिश की, उसको लुभाने की कोशिश की, उसमें भी फतेह नहीं पा पाए। एक सवाल ये आ रहा है मृत्युंजय, अब वो ये है छोटा सा सवाल, छोटे ही जवाब चाहूँगा। फिर से कहा जा रहा है कि धरना शुरू हो सकता है दिल्ली में, आज ही एसकेएम का जो है मीटिंग होने वाली है, इसलिए कि छह मांगे जो तो किसानों की वो पूर्ति नहीं हुई है। अब बीजेपी बीजेपी की फिर से सरकार बन गई, क्या लगता है आपको, इज इट पॉसिबल फिर से धरना शुरू हो सकता है?
देखिए, आंदोलन करने की आज़ादी सबको है, देश लोकतंत्र है, आप अपना विरोध बिल्कुल जता सकते हैं, सरकार आपकी बात सुनेगी।
बीजेपी मांगे पूरी करेंगे?
देखिए, वो तो वक्त बता पाएगा, मांगों मांगों पर डिपेंड करता है कि मांग।
क्योंकि जो टाइम दिया था वो फेल हो चुका है, इसीलिए पूछ रहा हूँ।
जी देखिए, अभी तक तीनों कानूनों को वापस लेने की बात हुई थी, तीनों कानून सरकार ने वापस ले लिए हैं। अब और कौन सी किसानों की मांगे हैं उस पर गौर करने वाली बात हुई, क्योंकि देखिए हम सिर्फ उस उन किसानों की बात कर रहे हैं जो उत्तर भारत में रहते हैं, पश्चिम भारत या फिर दक्षिण भारत के किसानों की ऐसी मांग कहाँ है?
हम्म। हम्म, यानी अलग अलग किसान हैं और अलग अलग क्षेत्र से अलग अलग जो है उनकी मांगे हैं और मुश्किलें हैं जिसको वो अपनी मांग करते हैं। खैर ये तो अलग है। और अपर्णा पे जहां तक हमारी बातचीत हो रही थी, अपर्णा को लेकर साफ शब्दों में कहा akhilesh yadav या फिर यादव परिवार पे कोई भी फर्क न पड़ा है न पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ जो राजनीति करने की कोशिश की गई उससे बीजेपी को नुकसान ही हुआ है, akhilesh yadav को नहीं हुआ। खैर देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। फिलहाल इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते हैं SPN9news। नमस्कार।